हेलो नमस्कार दोस्तों आज मैं वीटिम आपको बताने वाला हूँ कि आपको फ्रेट पॉळड़endam आप जो कर आ вып Streamheen तो आपको कुस तरीके से चार्जीवा जो रैगुलर्ली चार्जेश लगते हैंretooma टाइब के लगते हैं और उन्हें चार्जिस का मतलब क्या होता है तो वीडियो में आके बढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं गार आप चैनल पर नए है तो चैनल को सबसाइब कर लिजिए बैल लंको प्रस कर लिए ताकि हमारी ने नीए वीडियो के बेट लाता रहता हूं और अलग-अलग जो उनके कैसे वर्क करते हैं वह सारी चैनल पर आपको प्रैक्टिकली आपको बताता रहता हूं तो चैनल को सबसाइब करना बिल्कुल ना भूले तो देखिए मैं बात करूं चार्जिस की अगर आप किसी भी एक्सपोर्टर को या किसी बिल्कुल बिगनर से या बिल्कुल आपको कुछ नहीं पता कि फ्रेट फॉर्डिंग में कौन-कौन से चाजिस लगते हैं तो आपके लिए वीडियो है तो देखिए सबसे पहले क्या होता है आपको किसी भी एक्सपोर्टर को अगर आप चार्जिस देने तो आपको क्या ह है पहले तो सबसे बारे मारे में आपको सबसे पहले जो चार भी कि वह सकते हैं ओसे उस्डी अमाउंड में आपको बताना पड़ाएं खिसी改 Saints मंग लेते हैं तो आपको सबसे सबसे पहले जो चार्जेस होता है जिसे आपको बताना पड़ता है आपको यूसडी में ही आपको बताएगी फ्रेट चार्जेस ठीक है तो फ्रेट चार्जेस का मतलब हो गया आपका जो शिप पे जो लोड कंटेनर होगा उसका जो मलब जिस पॉट से कंटेनर लोड हो रहा है और डेस्टनेशन पर पहुंच रहा हूं उसका भाड़ा हो ठीक है वह सिन फ्रेट हो जिसे आप वह सकते हैं और उसको आप प्रेट भी बोल सकते हैं ठीक है तो उसके बाद आपका आता है यह आपका यूसडी में हो गया इसके ओंड चार्जसjang को आयम तो दूसरा हो गया हैंडलिंग चार्ज और रहत Kernिल का है टर तूसरा होता है जीसे आप बिल विल नो चार्जस उसको बोल लीजिए से आप विलाफ लेटिंग चार्जेस बोल दीजिए या डॉकमेंट चार्जेस भूल दीजिए ठीक है तीनों का मतलब एक है यह यह आपका एक ठीक है तीसरा होते है सी ओल सकते हैं और यह कस्टम से मिलती है वह थो कस्टम भाकर देती है उस मैं आपको चाहली की चांजेस यह आपको पॉलेटर के यूजर होता है पाँernि रहना हो गया गया टर्मिनल के जहां container load होता है main port पे c port पे बोल रहा हूं ठीक है और दूसरा होगा handling charges जब लगता है जब आप किसी भी आईसी डी से अगर आप container export करें ठीक है अगर आप ICD के अलाबा अगर आप सी पोड़ से अगर container export करेंगे तो सिर्फ आपको तो आपको समझागी मैं ने आपको बता दी तो यह चार्ज अगर बिलकुल नया अगर आपको चेप्मेंट कर रहे हैं नॉर्मल तो यह चार्जिस आपको देने पड़ेंगे जब भी आप किसी भी कस्टमर को आप देंगे आप किसी भी कस्टमर या एक्सपोर्टर को अगर आप रेट देंगे तो आपको फ्रेट चार्जिस में अब उसमें अपना कमिशन म期स्टे में अपनी एड्ड करनी है तो आप उसमें आपना कमिशन डेंट करके कस्टम ओड़े सकते हैं और जाली जाली यह कभी आ तो इसलिए बनाया था कि आपको चार्जिस के बारे में आपको समझ आ पाए तो इस वीडियो में इतना ही तो मिलते नेक्ट वीडियो में एक नए टपिक के साथ तब तक के लिए धन्यवाद